और इसला एक बड़ी खबर आरे है नेपाल में नदी में पल्टी है उत्तर प्रदेश से जा रहे है एक बस बताया जा रहा है कि नेपाल नदी में गिरी है भारतिय बस हलाकि ये हाथसा कैसे हुआ है अब तक इस बात की जानकारी नहीं मिली है लेकिन ये खबर आ रहे है नेपाल में नदी में एक बस गिरी है बताया जा रहा है कि उत्ताप्रदेश से ये नेपाल की तरफ जा रहे थी जब नदी में ये बस गिरी है नेपाल के पोकरा में ये बहुत अधिक जानकारी नहीं लग पाईये लेकि इंस्क्लूसिफ तस्विरे इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं इस वक्त नदी में पूरी तरह से उफान है आप समझ सकते हैं एक पूरी की पूरी बस इस नदी में गिरी है चालिस यात्री इस बस में सवार थे हाथ से के वक बस पोक्रा के पास एक नदी में गिर गई है हलाकि अब तक ही समाचार नहीं मिल पाया है कि कितने लोगों को निकाला गया है कितने लोग इसमें सवार है कि नहीं हुआ है जल्दी इस बात की जानकारी अपने दरशायकों को देंगे लेकिन इस वक्त की बड़ी ख़बर हम आपको बता रहे हैं नेपाल के पोक्रा में भारतियों से भरी बस नदी में गिर गाई है हादसे के वक्त बस में 40 के 70 सवार थे यह बस नेपाल के पोक्रा से काट मांडू जा रहे थी बता जा रहा है कि यह बस उत्तर प्रदेश नंबर की थी तो नदी में बस गिरी है आप देख सकते हैं नदी में किस तरह से उफान है इस वक्त बरसात का मौसम है अगर नेपाल की बात की जाये तो इसकी जादतर नदिया इस वक्त उफान पर रहती है और इस उफान के कारण कई बार बाड़ की सित्य उत्तर प्रतेश और बिहार में भी नेपाल की नदियों से होती है और अब जब इसमें बस गिरी है तो बताया जा रहा है कि 40 लोग इसमें सवार थे अब 40 लोगों का रिस्क्यू किया गया है कैसे उनको निकाला गया है क्या इस वक्त वहां पर जो लोग सवार थे बस में उनकी क्या तादात रही है इस बारे इस नमबर की जो बस है वो गिरी है इस नदी में बताया जा रहा है कि पोकरा में भारतियों से भर ये बस है हाथसे के वाक 40 लोग करीब 37 बस में ये बस नेपाल के पोकरा से काटमांडू जा रहे थी जब ये खाथसा हुआ ये तस्वीरे सामने आ रही है इसमें आप देख र भर यहाँ से निकल कर सामने आईगी लेकिन वहां पर इस वक्त रिस्क्यू का काम चल रहा है कितने लोग इसमें बस में सवार थे क्या तादात थी कहां से लिए जा रहे थे किस तरह से ये खाथसा हुआ ये अभी जानकारी आ बाकी है जैसे ही जानकारी आती है वैसे अपन के पोकरा के पास दुरगटना ग्रस्त हुई है इस बारे में क्या जानकारी मिल रही है उनको निकालने की कोसित कि जा रही है जी कि अब तक कुछ पता चल पाएं कितने लोग सवात रामकुपाल इस बस में कुछ जानकारी मिल रही है कहां से लोग जा रही थे और किस तरह से हाथसा हुआ बेकुल ये अलग-अलग जिलों से लोग गए थे घूरा के दर्सन करने के लिए जा रहे थे और दर्सन के बाद फिर ये अलग-अलग वहाँ पे घूमने टालने के लिए निकले हुए थे अब चुकि अभी ताजकाली के है अभी पूरी जानकारी आई नहीं है अभी वहाँ जो प्रसासन है वो ये लगा हुआ है कि किसी तरीके से इस पूरे मामले को जो घायल बचें उनका इलाज बहतर तरीके से किया जाए और जो यूपी नंबर की जो बस गई है इसके बारे में भी पता लगाने की कुशिच की जा रही है कि कहां से ये लोग सवारी बुकिये थे और कहां कहां के लोग इस पे बैठे हुए थे जी द्राम गुपाल क्या यूपी सरकार की तरफ सभी तक कोई मदद पहुचाए गई है कि ये दोसरे देश का मामला होता है नेपाल दूसरा राश्ट है तो हम सीधे प्रदेश सरकार के जो अधिकारी है जो बॉडर के लगे हुए जिले हैं चाहे वो महाराज गंट के जिलेओं सिधार नगर स्रावस्थी बलरामपूर बाराइच या ऐसे जुदने भी ये सटे हुए जिले हैं ये सभी एक दम सक्री हैं और अगर सरकार के दोरा दिशा लिर्देश दिया जाए का तो कुछे घंटों में ये लोग वहाँ पर पहुंच के रात औ अपडेट है और उसको बारे में जो वहां का नेपल परतासन है वो नेपल परतासन लगा हुआ है जो घायर लोग है उनको बहतर इलाज कराया जाए और उन घायरों को नजर आई रही है इसके लावा जो आसपास के रास्ते हैं वो भी कुछ ठीक नजर नहीं आ रहे हाला कि जाच का विशे है कि हदसा कैसे हुए बिल्कुल चूकि यह बरसाच का मौसम चला और पहाड़ी छेत्रों में इसमें जो आवागमन की इस्तिती होती है वहागमन की स्कति बहुत सही है इसमें अगर आप जा रहे हैं तो थोड़ा सा बचा के जाईए क्योंकि जो रास्ते हो बस कि ये नेपाल के तनहूल जिले में है और ये जो नदी है इस नदी का नाम है मार्स यांडी नदी है और ये बस जो है यूपी अफ्टी प्लेट भी लगा हुआ है और वहां अधिकारी हों गया है कि ये काडमांडू जा रही थी तो अब पता किया जा रहा है कि इसमें कौन से लोग थे कहां थे तरी 40 लोग इसमें सवार थे और ये जो है वहां के नदी में गिरी हुई है अभी क्या अपडेट मिल पा रही है इस हादसे को लेकर देखिए दुखत गटना है और गटना जैसे ही निवसेटीम ने फ्लेज की है उसके दूरत बात बहराई जो नेपाल से साथा जिला बहराई थे उसके वहां के अधिकारी मेरी डीम मोनिका रानी जीसे बात हुई उन्होंने कहा कि मैं देखी रही थी और मैंने एक तीम गठ है तो जांस टीम लगी हुई है और दुखत हाथा है डीम ने भी सोक श्रमिनना बिक्त की है और उन्होंने टीम गठिक की है जैसे कुछ अपडेट होता है तो न्यू जेटिंग की दर्सकों जरूरी अपडेट करेंगे अगलेश क्या कॉन्टेक्ट करने की कोशिश इसके अ नेपाल का जो बॉर्डर है वो बहराइच बल्लांपु स्रावस्ति यह जो गोरक पुरी जो चेत्र है यह पुरसटा हुआ है और खुली हुई है तो अभी तो चुकि लोग आइडेंटिफाई नहीं हुए हैं बस का भी बस की जान चल लेगी कहां की बस्ती तो कुछ अभी जाते हैं काटमांडू जो चोतिलिंग है वहां भी दर्संग के लिए जाते हैं तो यह संका जरूर है कि यहां के लोग भी हो सकते हैं तो अभी जाज की जा रहे हैं तो घटना के बाद टीम घठित हुई है और थोड़ी देर में जैसे ही अपडेट आता है तो यह जटिन के जाज में क्या कारण निकल कर सामने आ रहा है इस हादिसे का देकि वही ले रिया है और इस समय जो मौसम है बर्साथ का मौसम है लैंसलाइट हो रहा है हर जगा तो चुकि अब यूपी की बसे हैं चुकि वहां के डुराइबर होते हैं नेपाल के वहां के ट्रेवल पर देकि वहां किसी का रिश्क्यू के लिए जाना संभो नहीं होगा चुकि दूसरा दे से जो भी होगा दूतावास के तुरू ही होगा तो हलाकि नेपाल प्रसाथन लगा हुआ है कुछ अब डेट मिल नहीं कि रिश्क्यू वहां चल लहा है लेकिन जैसे कुछ अबडेट मिल पार रहा हो हाला कि ऑफिशल यह अनॉंस्मेंट में हो सकता है कि थोड़ा इंतजार हमको और करना पड़े लेकिन क्या सूत्रों के हवाले से कोई अब डेट मिल पा रही है लेकिन अब अधिकारी तो यहां के लोग हो सकते हैं यूपी का नंबर अधा गारी क आप चुकी जहां चल लही हैं लेकिन अब इसे कुछ अऱइट होता है चंद मिलकूर जांगे तक यांभा पर अधिकारी सामने आ रही थी मौसम खराब चलाए ऐसे में काई जगा पर भूस खलन हो रहा है नदिया बीओफ़ान पर है जहां जहां पर भी खत्रा जादा बढ़ जाता है वहां पर अलर्ट जारी डिया जाता है या फिर रोक दिया जाता है रास्ते को क्या कोई ऐसे इंतज्बार आलट इस रास्ते पर रही था पहले से कि नेपाल की राजधानी काटमांडू हो काटमांडू जाने के लिए राते तो कि सब पुरा दुर्गम एरिया है पहाड़ी छेतर है हाइवे है लेकिन होता कहीं है कि कभी ऐसा बूस्करन हो गया लैंसलाइट हो गई बरसात हो रहा है तो जानी रहता है उनका अपना प्रोट हो जाती है अभी जान का भी से है कि यह सूझे से घटना होई है क्या रहा है जान चल यही हैं रामगुपाल जो तस्वीरे सामने आ रही है चालिश याद्रे इसमें सवार थे और ऐसे में एक बड़ा हाद्सा हुआ है तो चिंता जरूर बनी हुई है कि इतने लोग सवार थे क्या वो लोग सुरक्षित हैं या उनका rescue operation कर लिया गया है ओफिशल तोर पर हमें थोड़ा इंतजार और करना होगा जानकारी के लिए लेकिन क्या sources के हवाले से कोई जानकारी मिल पा रही है कि rescue operation क्या पूरा हो चुका है क्या लोगों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया है बिल्कुल अभी हम लोग इस पे लगे हुए है और अभी जो है जो जानकारी मिल रही है उसके अनुसार मार्याइंगी नदीव है उसमें गिरी हुई है बस और चालीस यात्री इसमें सवार थे तो चालीस जो लोग थे उनको rescue operation उनका चलाया जा रहा है और लगाता है वो यह पता करने की कुशिच की जा रही है करीब करीब 200 किलोमेटर से अधिक की दूरी पर यह हास्ता हुआ है और वह हास्ता जो है पोखरा से काड़वांडू के रास्ते पर हुआ इसवक्त की नेपाल में बहुत बारिश हो रही है और बारिश के जितनी भी पहाणी नदिया है वह सभी उफान में इसी कायर आप सिर माव की तरफ है और समी नदिया खत्रे की निसान की करीश करीश पहुंच रही है तो नेपाल में जो बारिश है उस बारिश का असर यहां पर दिखाई पढ़ रहा है इसलिए यहां पर कांटीनियू जो है इस तिकी की घटा होई है और थोड़ा सा रिस्कू करने में चुकि नेपाल प्रफासर लगा हुआ है नेपाल प्रफासर यह कोशिश है कि जल्द से जल्द रिस्कू करके लोगों को बाहर निगाला जाए जो सुरस्चित बचे हैं जो बच गए हैं उनको इलाज कराया जाए और नहीं तो पहचान की जाए तो अभी जो प्रतम जिश्या जो हमने आ रही है वो यह है कि नेपाल प्रफासर पूरी तरीके से तो उनको अभी इस инструмент कोई बैसिक जानकारी नहीं है उनको क्या इस्ति होने वाली है क्या अगर नेपाल के प्रिशासन की बात कर ले क्या उनकी तरफ से कोई जानकारी अभी तक ओफिशल तोर पर दी गई है या कोई वक्त उन्होंने वक्त बताया हो कि कब तक रेस्क्यू आपरेशन पूरा कर लिया जाएगा बिल्गल अभी जितने भी हमारी यहां से भारतिय लोगों से बात हो रही है जो भारतिय प्रसासन के लोग है जो आफ़ दास पे जूड़े हुए लोग है अगर उनके पास भी प्रफाम दृष्टया जो जानकारी है वो यही है कि यह हास्ता हुआ है और ऐसे गहणना करम